हेलो फ्रेंड्स, गुड आफ्टरनून। कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे करंट अफेयर के टॉप 25 क्वेश्चंस को। फ्रेंड्स, करंट अफेयर की ये सेकंड क्लास है। अगर आप लोग फर्स्ट क्लास नहीं देखे हैं तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आपके एग्जाम में करंट अफेयर के जो क्वेश्चंस आएंगे लगभग 4 से 5 क्वेश्चंस 100% आएंगे। फ्रेंड्स, आपको करना यही है, 25-25 में क्वेश्चंस करवा रहा हूं, तो इनमें से जिन क्वेश्चंस में मैं इंपॉर्टेंट लिख दूं, स्टार लगा दूं, तो उन क्वेश्चंस को आप लोग नोट करते हुए चले ताकि एग्जाम टाइम आप लोग रिवीजन कर सकें। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। नवंबर 2020 में भारत ने उड़ीसा तट पर Q R S A M missile प्रणाली का परीक्षण किया। क्यू आर एस एम का क्यू का जो है अर्थ क्या है ये आपको बताना है। तो फटाफट बताइए क्यू का इसमें क्या अर्थ होगा। अगर आप लोग करंट अफेयर की पहले से प्रिपरेशन करते थे तो आप लोग भी आंसर भी बताते चलें। लास्ट में आप लोग स्कोर बताइएगा 25 क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए हैं। तो देखिए, इसमें जो क्यू का मतलब होगा वो होगा क्विक। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Next question on your screen. हाल ही में रामसर संरक्षण संधि के तहत महाराष्ट्र के किस झील को अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्रभूमि स्थल के रूप में चुना गया? उस झील का नाम बताएं। तो वो झील है लोनार झील। आपको मैं जियोग्राफी की क्लास में पढ़ाया था झीलों के बारे में कि झील कौन सी झील किस राज्य में है, तो यहाँ पे देख सकते हैं लोनार झील वो है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इसे जो है अंतर्राष्ट्रीय महत्व के आर्द्रभूमि स्थल के रूप में चुना गया है। लोनार झील आपको याद रखना है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, प्रत्येक साल भारत में स्वतंत्र और जिम्मेदार पत्रकारिता को चिन्हित करने के लिए किस दिन राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है? फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट डे से एक जो है क्वेश्चंस 100% आएगा, यानी कि जो महत्वपूर्ण दिवस हैं उनको भी मैं कवर करवा दूंगा, यानी कि उसकी जो है एक अलग से क्लास होगी। इंपॉर्टेंट डे से एक क्वेश्चंस फिक्स रहता है, ठीक है, जो जो इंपॉर्टेंट हैं डेज उनको मैं करवा दूंगा। तो राष्ट्रीय प्रेस दिवस मनाया जाता है, कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष 16 नवंबर को। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, नवंबर 2020 में रामसर स्थलों की सूची में शामिल कीठम झील किस राज्य में स्थित है? फटाफट बताइए कीठम झील किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है आपके अपने ही राज्य में, उत्तर प्रदेश में। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स, मैं आपको बार बार कहता हूं, अगर आपको कहीं भी स्टेट का नाम दिखे तो आपके मन में उनकी कैपिटल ज़रूर से ज़रूर आ जानी चाहिए, क्योंकि ये स्टेटिक जीके के अंतर्गत आता है और कैपिटल से चाहे वो यानी कि यूपी में हो, चाहे यानी कि जितने भी इंडिया में स्टेट हैं 28 स्टेट, उनकी कैपिटल आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, या तो इंडिया के स्टेट की कैपिटल पूछ लीजिएगा, या तो इंडिया की जितने भी साइड में कंट्रीज़ हैं, जैसे नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, पाकिस्तान हो गया, पड़ोसी देश जितने भी हैं और जो चर्चित में रहते हैं उनकी भी कैपिटल आपको याद करना पड़ेगा, ठीक है। मुद्रा हो गया, ठीक है, वहाँ की संसद का नाम, वहाँ के प्रधानमंत्रियों का नाम, राष्ट्रपतियों का नाम, तो ये सारे क्वेश्चंस आते हैं, पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, हाल ही में किस मंत्रालय ने दिवाली के शुभ अवसर पर लोकल फॉर दिवाली अभियान शुरू किया? फटाफट बताइए, लोकल फॉर दिवाली अभियान किस मंत्रालय ने शुरू किया? तो ये शुरू किया गया था केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप लोग नोट जरूर से जरूर करिएगा। नवंबर 2020 में दुनिया का पहला सिक्स जी प्रयोग उपग्रह लॉन्च करने वाला पहला देश कौन बना? उस देश का नाम बताएं। तो वो पहला देश है आपका चीन। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, रेलवे द्वारा किस शहर में कचरे से ऊर्जा उत्पादन करने वाले देश के पहले सरकारी संयंत्र की स्थापना की गई? कहाँ पे की गई ये आपको बताना है। तो ये की गई है भुवनेश्वर में। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आपको 2021 में यूपी से बीएड करना है तो आप लोग इस चैनल से जुड़ जाइए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस चैनल के माध्यम से आपको 100% निश्चित ही मदद मिलेगी। और इस वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, ठीक है। जो भी वीडियोस आप लोग देखा करें, अगर वो वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लग रही हो तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक कर दिया करें। Next question, T twenty cricket में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज हैं, उस गेंदबाज का नाम बताएं। जेम्स एंडरसन हैं या ड्वेन ब्रावो या क्रिस ब्रॉक्स, ड्वेन स्मिथ, उनका नाम बताइए जो टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज बन गए हैं। तो वो हैं ड्वेन ब्रावो। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये वाला, भारतीय सेना में पहली महिला एडवोकेट जज कौन बनी? उनका नाम बताइए जो भारतीय सेना में पहली महिला एडवोकेट जज बनी हैं। तो उनका नाम है ज्योति शर्मा, जो कि भारतीय सेना में पहली महिला एडवोकेट जज बनी है। ज्योति शर्मा नाम याद रखना है। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोग हमारे टेलीग्राम ग्रुप से ज्वाइन हो सकते हैं। टेलीग्राम जो ग्रुप का नाम है वो है education with sahil, ठीक है। अगर आपको डायरेक्ट ज्वाइन होना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी मैं लिंक दे दिया हूँ टेलीग्राम ग्रुप की, तो आप लोग लिंक के माध्यम से ज्वाइन हो सकते हैं और वहाँ पे आपको बीएड एंट्रेंस एग्जाम का प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएगा। वीडियोज देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, आपको 2012 से लेके 2020 तक के पेपर्स आपको मिल जाएंगे और 100 प्लस प्रैक्टिस सेट की वीडियोज भी आपको मिल जाएंगे, ठीक है। प्रैक्टिस सेट आपको ज़्यादा से ज़्यादा सॉल्व करना है, आपकी तैयारी में बहुत ही मदद करेगा प्रैक्टिस सेट सॉल्व करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस तूफान ने अमेरिका के लुसियाना और टेक्सास राज्यों में तबाही मचाई है?
किस तूफान ने? तो वो तूफान है लॉरा, जो कि लुसियाना में एंड टेक्सास राज्यों में जो है तबाही मचाई है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नौवें अंतर्राष्ट्रीय बाल फिल्म महोत्सव 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका जो आयोजन किया गया था वो किया गया था कोलकाता में। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, कृषि भूमि को लीज पर देने की नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उस राज्य का नाम बताएं जो कृषि भूमि को लीज पर देने की नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। तो वो राज्य है उत्तराखंड। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, तमिलनाडु की राजकीय यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम निम्नलिखित में से किस नेता के नाम पर रखा है? Very very most important question है आपके एग्जाम के लिए। तो किस राजनेता यानी कि नेता के नाम पर रखा गया है चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर? तो ये रखा गया है एमजी रामचंद्रन नेता के नाम पर चेन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, भारत सरकार ने किस भारतीय एयरलाइंस की 100% हिस्सेदारी बेचने का फैसला किया है? किस भारतीय एयरलाइंस की 100% हिस्सेदारी बेचने का फैसला किया है? तो वो जो भारतीय एयरलाइंस है वो है एयर इंडिया। ऑप्शन जो है ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण के अनुसार किस राज्य में ग्रेफाइट का सर्वाधिक भंडारण है? तो ग्रेफाइट का जो है सर्वाधिक भंडारण कहाँ पे है ये आपको बताना है। एक क्वेश्चन में आपको मैं 3 से 4 सेकंड का समय दूंगा। अगर आपको आंसर सोचने का ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक भी सकते हैं। तो ग्रेफाइट का जो सर्वाधिक भंडारण जो राज्य है वो कौन सा राज्य है? अरुणाचल प्रदेश। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यही सारे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी नए 20 रुपए के नोट के पीछे किसका चित्र अंकित है ये आपको बताना है। अजंता की गुफा या कन्हेरी की गुफा, एलिफेंटा की गुफा, एलोरा की गुफा। फटाफट बताइए किसका चित्र अंकित है 20 रुपए के नोट पर।
तो इसमें जो है एलोरा की गुफा का जो है चित्र बनाया गया है। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का right answer. Next question, Indra navy नौसेना अभ्यास भारत और जो है किस देश के साथ करता है, ये आपको बताना है। इंद्र नेवी नौसेना अभ्यास भारत किस देश के साथ करता है? फ्रांस के साथ, ब्रिटेन के साथ, रूस के साथ, जापान के साथ, किसके साथ करता है, ये आपको बताना है। तो इंद्र नेवी नौसेना अभ्यास जो होता है ये भारत जो है रूस देश के साथ करता है। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, बाफ्टा 2020 में किसे सर्वश्रेष्ठ फिल्म का अवार्ड मिला है? तो वो फिल्म है 1917। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हाल ही में किसे Mathrubhumi book of the year award से सम्मानित किया गया है? Mathrubhumi book of the year award से किसे सम्मानित किया गया है? तो सम्मानित किया गया है विनोद शुक्ला जी को। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, साथी पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? साथी पहल का संबंध निम्नलिखित में से किससे है, ये आपको बताना है। तो साथी पहल का जो संबंध है वो है विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग से। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन, चमन परियोजना भारत में किस क्षेत्र में आंतरिक प्रौद्योगिकी उपयोग का उदाहरण है? एक बार फिर से क्वेश्चन रिपीट कर रहा हूं, चमन परियोजना भारत में किस क्षेत्र में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी के उपयोग का उदाहरण है, ये आपको बताना है। तो किसके उपयोग का उदाहरण है? चक्रवात। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हाल ही में भारतीय चुनाव आयोग ने जननायक जनता पार्टी को किस पार्टी के रूप में मान्यता दी है? तो किस पार्टी के रूप में मान्यता दी है? राज्य पार्टी के रूप में। ऑप्शन जो है सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न, हाल ही में किस देश ने 100 भाषाएं बोलने और समझने वाला एक रोबोट विकसित किया है? उस देश का नाम बताएं जिसने 100 भाषाएं बोलने और समझने वाला एक रोबोट जो है विकसित किया है। तो वो देश है ईरान। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक वाणिज्य विमान का सफल परीक्षण कहाँ किया गया है? तो इसका सफल परीक्षण किया गया है कनाडा में। ऑप्शन जो है डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। अगला प्रश्न जो कि इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है, हाल ही में क्यू आर कोड लगाने वाला देश का पहला नेशनल पार्क वन विहार किस राज्य में है? उस राज्य का नाम बताएं।
तो वो राज्य है मध्य प्रदेश। ऑप्शन जो है बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो फ्रेंड्स ये थे करंट अफेयर के top 25 question. Same to same इसी तरह के एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं जितने भी, यानी कि पाँच से 600 क्वेश्चंस आपका मैं करंट अफेयर का करवा दूंगा और इसी में से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस देखने को मिलेगा। अगर आप लोग पाँच से 600 क्वेश्चंस को तैयार कर लेते हैं अच्छे से तो करंट अफेयर का क्वेश्चंस ज़्यादा गलत नहीं होगा, ठीक है। और ज़्यादा फोकस भी नहीं करना है आपको करंट अफेयर में, क्योंकि जैसे पांच क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए तो पाँच में पाँच तो आप लोग कभी भी नहीं कर सकते हैं, ठीक है। कभी यानी कि पीछे का भी पूछा जा सकता है, तीन से चार साल का भी पूछा जा सकता है, तो इतना तो आपको याद होगा नहीं, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग जीके में फोकस करते रहिए एंड रीजनिंग में फोकस करें और लैंग्वेज में आप लोग फोकस करें। इन्हीं सब्जेक्ट्स में आपको स्कोर करना है। मिलते हैं अगली वीडियो पे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और और भी वीडियोस पाने के लिए चैनल से जुड़िए रहिए। चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और भी वीडियोज आपको देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। और हाँ, बीएड से रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी कर सकते हैं। Thank you.